देखिए, इस वक्त बड़ी खबर ये आ रही है कि विपक्षी दलों की बड़ी बैठक हो रही है। सीधे आपको लेकर चलते हैं उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहां पर एक एक कर विपक्षी दल के नेता बोल रहे हैं।
आज इस लोकतंत्र में कुछ चीजों पर बहुत तेजी से प्रहार दिखाई दे रहा है। आप सब लोग और आज कई संस्था व्यवस्था होने के बावजूद भी आज आम लोगों के अंदर किसान, मजदूर, पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवानों के अंदर क्या मनस्थिति बन रही है वो आपको पता है। इस देश की जो दुनिया में एक छवि रही है, अनेकता में एकता, जिसका लोहा आज से नहीं सदियों से दुनिया ने माना, वो अनेकता में एकता में भी दरारें पड़ने लगी। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उसको दुरुस्त करने का, उसको रिपेयर करने का काम तो करेगा ही करेगा। आज अलग अलग विचारधारा के भी लोग यहाँ हैं। कई चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज वर्तमान परिस्थिति को यहाँ आम लोगों के सहूलियत के हिसाब से कैसे स्थापित हो, बाबा भीमराव अंबेडकर जी, यहाँ के आदिवासी, दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक जो सदियों से जिनके साथ शोषण होता रहा है, उनको कैसे संरक्षण मिले, इस विषय को लेकर के एक पहली बैठक आदरणीय नीतीश जी ने आज बड़ी मशक्कत के बाद सब लोगों को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया है। मैं इसके लिए इनको बहुत बहुत कोटि कोटि धन्यवाद देता हूं। ये एक कहा जाए कि ये एक पहली झलक है, ये एक जो नई जो एक समूह को आप देख रहे हैं, इसमें हो सकता है भविष्य में, जैसे दीपांकर जी ने, उमर भाई ने भी कहा, कुछ लोग आपको लगे कि आपकी खबर में कौन नहीं आए वो आपकी प्रमुखता होगी। तो मैं समझता हूँ हो सकता है कि उससे कहीं आपको ज़्यादा आश्चर्य हो कि ऐसे भी लोग यहाँ पर हैं, ये भी प्रयास होगा। लेकिन शुरुआत तो कहीं ना कहीं करना पड़ेगा। लेकिन आज जो शुरुआत हुई है, निश्चित रूप से ये एक देश के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा, मेरा ये मानना है। और एक ईमानदार और एक संकल्पित सोच के साथ आगे बढ़ा जाए तो हर मंजिल पाया जा सकता है, हर लड़ाई जीती जा सकती है। तो आज जो हमारा देश का एक चेहरा था, उस चेहरे को फिर से स्थापित करने का और मजबूती प्रदान करने का एक संकल्प लेकर आगे बढ़ने का एक प्लेटफॉर्म तैयार करने का ये पहला कदम है। अगले कार्यक्रम के बारे में हमारे सीनियर्स आदरणीय खड़गे जी ने और भी लोगों ने बातें कही हैं और समय समय पर इन सब चीज़ों की आपके साथ हम बातों को शेयर करेंगे। धन्यवाद।
चलिए अखिलेश यादव,
मैं सबसे पहले आदरणीय nitish kumar जी का, आदरणीय लालू प्रसाद जी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करूंगा।
पूर्व मुख्यमंत्री यूपी।
आज पटना और bihar नए राजनीतिक नवजागरण का गवाह बन रहा है। आज केवल दल यहाँ नहीं बल्कि देश के लोग, देश के नेता मिल रहे हैं। पटना का संदेश यही है आज के कार्यक्रम का कि हम सब लोग मिलकर के काम करेंगे, मिलकर के और देश को बचाने का, देश की जनता को और देश कैसे आगे बढ़े उस दिशा में लगातार हम लोग मिलकर के काम करेंगे। यही संदेश है। मैं सभी लीडर्स का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करता हूँ।
ठीक है, लालू प्रसाद जी बोलेंगे।
सभी साथीगण, बहुत दिन के बाद आप लोगों से इलाज के बाद बात हो रही है, प्रेस को संबोधित कर रहे हैं।
अब पूरी तरह से फिट हो गए हैं। अब बढ़िया से फिट कर देना है नरेंद्र मोदी को, भाजपा को। और आज जो बैठक हुई देश भर के नेताओं का, बहुत खोल करके सभी लोगों ने अपने इरादा को रखा है और ये तय हुआ है कि शिमला में अगली बैठक होगी, उसमें हम लोग आगे के और कार्यक्रम किस तरह से क्या हो वो हम लोग तय करेंगे, चर्चा करेंगे। एक होकर के लड़ना है। देश की जनता बोलते थे कि भाई वोट है आप लोगों का, लेकिन आप लोग मिलते नहीं, एकजुट आप लोग नहीं होते हैं, वोट बढ़ जाता है और भाजपा आरएसएस जीत जाता है। अब ये नरेंद्र मोदी देश के नेता नहीं है, प्रदेश में घूम घूम करके चंदन का लकड़ी बांट रहे हैं अमेरिका में जाके। जो अमेरिका यूरोपीय देश नरेंद्र मोदी को, अमित शाह को मना कर दिया था उस समय जो गोधरा में घटना घटी थी, और यूरोपीय लोगों को भी मना कर दिया था कि कोई मत जाना, भारत में मत जाना, कोई आदमी, कोई टूरिस्ट नहीं जाना। बाद में पता नहीं कैसे ये लोग भूल गए और ये जाने लगे। देश टूरिस्ट नहीं जाना, बाद में पता नहीं कैसे ये लोग भूल गए और ये जाने लगे। देश टूट के कगार पर खड़ा है। हम तो भिंडी खरीदने नहीं जाते हैं, भिंडी सब्जी मालूम हुआ कि 60 रुपया किलो हो गया भिंडी। आप पत्रकार लोग खरीदते होंगे, आपको आटा दाल का चावल का भाव मालूम होगा कि क्या हालत है। बेरोजगारी से हताशा बढ़ा है और कोई इस देश में हिंदू मुस्लिम का नारा दे करके लड़ाई लड़के हनुमान जी का नाम लेके चुनाव में जय हनुमान जी करके ये लोग चुनाव लड़ता है। इस बार कर्नाटक में हनुमान जी महावीर जी नाराज हो गए, ऐसा मारे हैं गद्दा इनके पीठ पर कि rahul gandhi की पार्टी जीत गई। काफ़ी इनका पार्टी जीता। हनुमान जी अब हम लोग के साथ हो गए हैं और हम लोग इकट्ठा सब कोल भील नल लील सबको हम लोग जमा कर रहे हैं उनके फौज को और इनको। इस बार तो तय है गए ये लोग, बहुत बुरा हाल होने वाला है भाजपा का, नरेंद्र मोदी का। बताइए, एकाएक फिर 2000 रुपया का नोट पता नहीं काहे बंद कर दिया भाई, 2000 का। ये छोटा छोटा नोट जो है सो यही लोग रखे हुए था और इसको अब निकाल रहा है, या जो इसके लोग नहीं,
1000 का खत्म करके 2000 शुरू किया,
हाँ 1000 खत्म करके 2000 शुरू किया, फिर 2000 किया, पता नहीं कौन खेल करता है।
फिर 2000 खत्म।
तो हम लोग इकट्ठे हैं पूरा मजबूती के साथ। rahul gandhi जी आए हैं। rahul gandhi अच्छा काम इन दिनों में किए, भारत दर्शन देश भर में पैदल दर्शन कराए लोगों को, घूमे, और लोकसभा में भी जो अच्छा काम किया अदानी के मामले में।
ये कहिए ना, ये जो घूम रहे थे उसके बाद है ना अपना ही बढ़ा दिए,
हाँ, तो घूमने लगे तो फिर
ये बढ़ा लिए ना
बढ़ा लिए हैं। अब ज़्यादा नीचे मत ले जाइए, पता नहीं कि नरेंद्र मोदी का है पूरा नहीं सिलवाता है, इसलिए नीतीश जी का भी राय है कि अब और छोटा छोटा करना चाहिए। बात तो हम लोग आप सलाह माने नहीं, ब्याह नहीं किए, आप शादी कर लेना चाहिए था। और अभी भी समय गया बीता नहीं है, शादी करिए और हम लोग बराती चलें और <laughs> शादी करिए, बात मानिए। आपके मम्मी हमको बोलते थे,
कह दिया तो हो जाएगा।
हाँ तो एकदम पक्का करना पड़ेगा। मम्मी आपकी बोलती थी कि आप हमारा बात नहीं मानता, शादी करवाइए आप लोग। अच्छा जी,
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, हो गया बात।
तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद,
देखिए
धन्यवाद प्रेस के।
सर प्रशांत राहुल जी न्यूज से, राहुल जी।
अब हो गया सब।
तो देखिए, ऑपोजिशन की मीटिंग के बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें तमाम विपक्षी दलों के नेता मौजूद नजर आए। ऐलान यह कर दिया गया है कि पूरा विपक्ष एकजुट है। दूसरा बड़ा ऐलान यह कि 2024 में पूरा ऑपोजिशन मिलकर बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ेगा। और rahul gandhi की तारीफ करते हुए लालू यादव नजर आए। लेकिन एक खास बात और दिखी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो ये कि आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद kejriwal, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal और पंजाब के सीएम भगवंत मान इस मीटिंग में तो मौजूद रहे, लेकिन ऑपोजिशन की जो ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी उसमें वो नजर नहीं आए। पंकज झा इस वक्त हमारे साथ, हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। पंकज, किस तरह से देखा जाए, क्योंकि ऑपोजिशन पार्टीज की तरफ से ज्वाइंटली यह तो कहा गया है कि हम एक साथ हैं, हम यूनाइटेड हैं और पूरी तरह से मिलकर एक साथ 2024 में बीजेपी का मुकाबला करेंगे, लेकिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें आम आदमी पार्टी के नेता क्यों गायब रहे?
समीर, देखिए कि आप अगर गौर करिए mamta banerjee, उद्धव ठाकरे और rahul gandhi के बयान को, खासतौर से मैं rahul gandhi का जिक्र करना चाहूंगा क्योंकि आम आदमी पार्टी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसीलिए नहीं आई कि वो केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ कांग्रेस से कमिटमेंट इसी बैठक में जो आज पटना में हुई उसमें वो चाह रहे थे। कई पार्टियों ने इस बाबत कहा भी, लेकिन कांग्रेस की तरफ से यह कहा गया कि जब फ्लोर पर आएगा तब हम तय करेंगे। लेकिन rahul gandhi ने साफ साफ कहा कि कुछ डिफरेंसेज हैं, लेकिन मोटी बातें यह हुई है कि सबको मिलकर चलना है, बीजेपी को हटाना है, एजेंडे एक तरीके से तय किए गए हैं। और समीर, एक बात बता दूं कि इतने सारे नेताओं का इतने सालों बाद एक साथ जुटना और चुनाव के लिए तैयारी करना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आम आदमी पार्टी जरूर प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं रही, लेकिन मुझे लगता है कि nitish kumar को जो जिम्मेदारी दी गई है वो इस पर होमवर्क करेंगे।
जी, तो ये तस्वीरें भी हम बहुत महत्वपूर्ण देख रहे हैं।
लेकिन बीते इतिहास में पंकज,
पंकज जी, यहाँ पर सवाल ये भी होता है कि जिस तरीके से यहाँ पर चर्चा हो रही थी, सभी जो नेता है विपक्षी दलों के ज्यादातर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात कही और घेरा बीजेपी को ही। क्या लगता है आपको, आप ये कह रहे हैं कि हम दोबारा इस तरीके से मिलते रहेंगे और रणनीति हमारी बनती रहेगी, 2024 में क्या मोदी को हरा पाना या बीजेपी को हरा पाना उतना आसान होगा?
देखिए, ये अभी नहीं कहा जा सकता कि मोदी को हरा पाना आसान होगा या नहीं होगा, लेकिन एक बात तय है कि लंबे अरसे के बाद में आज सवेरे से जिस तरीके से बीजेपी के नेताओं के कमेंट आ रहे थे, अमित शाह ने कहा कि ये फोटो ऑफ है, लेकिन आप देखिए कि कम से कम अलग अलग विचारधारा के नेता एक साथ एक बैठक में जुटे। 2-3 एजेंडे तो साफ हो गए हैं कि अगली बार भी हम मिलेंगे, जो चीजें आज तय नहीं हुई उसमें तय की जाएगी। साफ कहा गया सीटों के बंटवारे पर हम मिलकर बात करेंगे, यानी एक साथ चुनाव लड़ने की बात पर तो इतनी पार्टियां सहमत हो गई हैं, ये एक बड़ी बात है।
और साथ ही पंकज एक बात ये कि जम्मू से लेकर कन्याकुमारी तक पूरा का पूरा विपक्ष इसमें दिखा। और सबसे बड़ी बात यह है कि क्या 2014 के बाद से जो अभी तक के साल 2023 तक की मैं बात करूं, क्या इतना बड़ा एकजुट विपक्ष पहले इतिहास में देखा गया?
देखिए, इस इतना बड़ा एक तरीके से हम पूरे विपक्ष को देखें तो एकजुट इससे पहले भी इतिहास में हुआ है। जेपी मूवमेंट के टाइम में देखें, वीपी सिंह जब बने थे प्रधानमंत्री उस समय भी हुआ था, और कई बड़े विपक्षी पार्टियां जैसे नवीन पटनायक से लेकर जगमोहन रेड्डी या फिर चंद्रशेखर राव, वो लोग नहीं दिखे। लेकिन सब कुछ डिपेंड करता है कि ये मिलकर चुनाव लड़ते हैं, 2024 में चुनाव नतीजे क्या होंगे, क्योंकि जैसा nitish kumar कहते रहते हैं कि बहुमत से अगर 50-60 सीटें कम आ गई थी, जो उनके साथ नहीं है, हो सकता है उस वक्त उनके साथ हो। इन सब चीजों पर चर्चा हुई है, एक अच्छे परिणाम दिख रहे हैं, एक अच्छे संकेत दिख रहे हैं विपक्षी एकता को देखकर।
विपक्षी मोर्चे में अमूमन बहुत बड़े दल कई बार छूट गए हैं, लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि सभी दलों ने ठान ली है कि मिलकर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन वक्त तय करेगा। इधर एक साथ चुनाव लड़ने पर सहमति बनी है, nitish kumar का बयान, जल्दी विपक्ष की एक और बैठक होगी और उस बैठक को लेकर जानकारी साझा की गई है। अगली बैठक में सीट शेयरिंग पर फैसला होगा। nitish kumar ने कहा है कौन कहां से लड़ेगा, अगली बैठक में यह फैसला होगा। जानकारी है कि यह बैठक शिमला में होगी 12 जुलाई को।
और काफ़ी अच्छी मुलाकात हुई है और एक साथ चलने की सहमति हुई है। और उसके बाद अगली मीटिंग कुछ ही दिनों के बाद सब पार्टियों की एक और की जाएगी, ताकि उसमें आगे का जो कुछ भी होता है, जो एक साथ तो चुनाव लड़ने के बारे में आज एक सहमति हो ही गई है और सब तरह का सहमति हुआ है, लेकिन एक मीटिंग इसके बाद होगी और वो यही करेंगे।
मल्लिकार्जुन खड़गे जी करेंगे, उसके बारे में इन्होंने बता दिया है डेट और वो बताएंगे। अभी हम लोगों ने ही कहा कि जल्दी करना है तो ये लोग अगले महीने जल्दी से जल्दी करेंगे, एक मीटिंग हो जाएगा तो वो तो एकदम समझिए कि वो अंतिम रूप ले लेगा, कौन कहाँ लड़ेंगे, क्या है, सब चीज़ के बारे में सब हो जाएगा। तो सहमति थी, ये हो गया है और बहुत अच्छे ढंग से, और सब लोगों ने माना है कि हम लोग मिल करके चलेंगे और देश के हित में है। अभी जो भी शासन में है वो देश के हित में काम नहीं कर रहे और सारे इतिहास को बदल रहे हैं, आज़ादी की लड़ाई को भी भुलवा देंगे।
और आइए आपको सीधे लिए चलते हैं पटना। रूपेश कुमार हमारे संवाददाता इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। रूपेश, आगे क्या होगा इसके बारे में तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन अपने आप में यह तो बड़ी कामयाबी है कि nitish kumar इतने सारे ऑपोजिशन दलों को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लाने में कामयाब रहे।
देखिए, बिल्कुल एक साथ तो जरूर बैठे, लेकिन सभी दल एक साथ बैठे हैं, लेकिन दिल नहीं मिले हैं दो तीन नेताओं के। और जो ये दिख भी गया है, ये जो आप नाम देख रहे हैं, इन नामों में अरविंद kejriwal से लेकर और भगवंत मान सिंह, उनका भी नाम यहाँ पर लिखा हुआ था, लेकिन ये नेता यहाँ पर नहीं पहुंचे। मात्र 14 नेता यहाँ पर बैठक में मौजूद थे। अरविंद kejriwal अपनी पूरी टीम के साथ क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस के पहले ही निकल गए, mamta banerjee क्यों बीच से निकल गई? और mamta banerjee उस वक्त निकली जब वाम दलों के नेताओं की बोलने की बारी शुरू ही हुई थी। और जैसे ही टी राजा बोलना शुरू करते हैं, mamta banerjee nitish kumar से कहीं ना कहीं आपत्ति दर्ज करते हैं। और आपत्ति दर्ज करने के तुरंत बाद ही, क्योंकि उसके बाद से सीताराम येचुरी को बोलना था, लेकिन के बाद से एक्सट्रीम राइट से एक्सट्रीम लेफ्ट होते हैं, nitish kumar नाम लेते हैं कि उमर अब्दुल्ला इसके बाद बोलेंगे, जबकि सभी एक कतार से बोल रहे थे। लेकिन mamta banerjee कहीं ना कहीं असहज हो गई थी और वो लालू प्रसाद यादव से भी कुछ बोल रही थी, नीतीश कुमार से भी कुछ।
ये महत्वपूर्ण बात रुपेश आप कह रहे हैं और मैं चाहूंगी आप हमारे साथ बने रहें क्योंकि आपसे मैं कुछ और अपडेट्स और इंटेल्स भी जानना चाहूंगी इस बैठक को लेकर। जैसा कि रुपेश कह रहे थे कि दल तो मिले विपक्षी लेकिन उनके दिल नहीं मिले, ऐसा नजर आ रहा था। इस बीच बड़ी खबर आपको बता दें, हिंदुस्तान की नींव पर हमला हो रहा है, ये कहा rahul gandhi ने। देश की संस्थाओं पर हमला हो रहा है, मतभेद भुलाकर एक साथ काम करेंगे, ये लड़ाई विचारधारा की है, ये भी rahul gandhi की ओर से कहा गया।
हिंदुस्तान की नींव पर आक्रमण हो रहा है, फाउंडेशन पर, इंस्टीट्यूशंस पर, आवाज पर बीजेपी और आरएसएस आक्रमण कर रही है। मैंने मीटिंग में भी कहा, यह विचारधारा की लड़ाई है और इसमें हम सब एक साथ खड़े हैं।
ये बोलेंगे आप
हम में जरूर थोड़ी थोड़ी डिफरेंसेस होंगी, मगर हमने ये निर्णय लिया है कि हम एक साथ काम करेंगे, फ्लेक्सिबिलिटी के साथ काम करेंगे और जो हमारी विचारधारा है जिसको हम शेयर करते हैं उसकी हम रक्षा करेंगे। जैसे खड़गे जी ने कहा, नीतीश जी ने कहा, कुछ ही समय में अगली मीटिंग होगी और ये जो आज हमने बातचीत की उसको हम थोड़ा और गहराई में ले जाएंगे।
आइए तो इस बैठक में और क्या कुछ निकल कर आया और आगे क्या कुछ हो सकता है, इस पर अपडेट के लिए एक बार मैं कुमार विक्रांत का रुख करना चाहूंगी, हमारे साथ जुड़ गए हैं। विक्रांत, यहाँ पर यह समझना भी बहुत जरूरी हो जाता है कि ये जो बैठक हुई, बैठक के बाद जो साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें ना अरविंद kejriwal नजर आते हैं ना भगवंत मान। यानी जो शर्तें बैठक से पहले रखी गई थी कि अध्यादेश पर कांग्रेस अपना जो भी व्यू पॉइंट है वो साफ करे और वो बताए कि वो हमारा समर्थन में है या नहीं है, कहीं ना कहीं उसी पर यहाँ पर भी मतभेद नजर आ गया।
जी बिल्कुल, निश्चित तौर पर एक मतभेद सामने आया है। हालांकि जो यहाँ nitish kumar और बाकी नेता थे उन्होंने कोई सवाल नहीं लिया इस पर और कहा कि जिसको जाना था जल्दी थी वो चला गया। लेकिन निश्चित तौर पर एक जो इतनी rahul gandhi कहते आए हैं कि एक मोहब्बत की दुकान खुल रही है, तो उसमें कहीं ना कहीं एक धब्बा ज़रूर लग गया। अब अगली बैठक 12 तारीख को होगी और आम आदमी पार्टी ने साफ कर दिया है कि राज्यसभा में अध्यादेश के मामले में जब तक कांग्रेस रुख साफ नहीं करती तब तक वो यहाँ पर कांग्रेस के साथ किसी बैठक में शामिल नहीं होंगे। तो अब इसका क्या रास्ता निकाला जाता है ये देखना होगा, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे और kejriwal के बीच इस बात को लेकर जब चर्चा हुई तो खड़गे ने यही कहा कि ये बैठक 2024 के लिहाज से है, 2024 के एजेंडे को लेकर के है। अगर आपका अध्यादेश का मामला है तो राज्यसभा में जब ये मामला आएगा तो उसके पहले हम बाकी सभी पार्टियां बैठ करके बात कर लेंगी, जो आम राय होगी वो हम भी मानेंगे। तो आम राय सबके साथ ऑलरेडी kejriwal के साथ है, फिर भी वो नहीं आए तो लेकिन तो निश्चित तौर पर एक झटका जरूर है। लेकिन एक दिलचस्प बात वाकया मैं आपको बता दूं, यहाँ बैठे थे लालू प्रसाद यादव, इलाज के बाद पहली बार आए थे, इधर बैठे थे rahul gandhi. लालू यादव ने कहा कि rahul gandhi आपने बहुत अच्छा काम किया भारत जोड़ो यात्रा में, लेकिन आपकी दाढ़ी बढ़ी हुई है। nitish kumar ने कहा ज़्यादा बढ़ी है, तो लालू ने कहा कि अरे दाढ़ी कटवा लीजिए। और इसी बीच में लालू ने कहा कि दाढ़ी कटवा लीजिए और शादी भी कर लीजिए। rahul gandhi एकदम झेप गए और nitish kumar लालू यादव दोनों हंसने लगे। लालू ने बार बार कहा अरे भाई अभी समय है, शादी कर लीजिए। तो rahul gandhi ने कहा भाई कर लूंगा कर लूंगा। तो बोला नहीं, आपकी मम्मी बार बार शिकायत करती हैं कि आप सुनते नहीं हैं उनकी बात, आप शादी कर लीजिए। अब rahul gandhi बहुत झेप गए थे, ये एक हंसी खुशी में माहौल था। उसके बाद ही nitish kumar ने कहा कि भाई इस बैठक को यहाँ खत्म कीजिए। kejriwal के तमाम सवाल हम लोगों ने किए, kejriwal चले गए लेकिन उस पर कोई जवाब नहीं दिया और सारे नेता यहाँ से चले गए। तो सब कुछ ठीक रहा, लेकिन kejriwal का यूं जाना इस बड़ी बैठक को एक कहीं ना कहीं एक दाग, सियासी दाग जरूर दे गया।
और इसीलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों से सवाल नहीं लिए गए कुमार विक्रांत। इधर बड़ी खबर यह भी कि हम मिलकर लड़ाई लड़ेंगे, mamta banerjee ने कहा।
पटना से जन आंदोलन शुरू होता है। ममता बीजेपी सरकार तानाशाह है, ये भी कह रही हैं, और बोलने पर ईडी पीछे पड़ जाती है। mamta banerjee ने सत्ता पक्ष पर प्रहार किया, ईडी सीबीआई का गलत इस्तेमाल कर रही है मौजूदा सरकार।
पटना में मीटिंग मैंने बोला था इसी के लिए नीतीश जी को कि पटना से जो शुरू होता है उसका एक जन आंदोलन रूप होता है और बहुत सारे आंदोलन पटना से शुरू हुआ। पहले आप लोगों को मालूम है, हमारे कहने नहीं चाहती हूँ। इसी के लिए मैं कहा था दिल्ली में हम लोग बहुत सारे मीटिंग किया लेकिन कोई फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं निकाला। अब पटना से शुरू करो, पटना से शुरुआत हुआ, मीटिंग अच्छा हुआ है। तीन चीज नजदीक में है जो रिजॉल्व हुआ है। Number 1, we are united, हम लोग एक है। दूसरी बात है we will fight unitedly, ये दूसरी बात है, हम लोग एक साथ में लड़ेंगे। तीसरी बात ये हुआ है कि हमारा लड़ाई, हमको अपोजिशन मत बोलो, हम लोग भी देश का सिटीजन है, हम लोग भी पैट्रियोटिक है, हम भी देशप्रेमिक है, हम भी भारत माता कहते हैं। मणिपुर जलने से हमारा भी आग जलते हैं। ऐसे हम लोगों ने ये तैयार किया कि बीजेपी का तानाशाही जो गवर्नमेंट, जो डिक्टेटरशिप चला रहा है, जो एट्रोसिटीज चला रहा है, एट्रोसस टेरिबल, क्या नहीं किया, जो मर्जी करते हैं। जो अगर कोई कुछ बोलते हैं तो उसको खिलाफ में ईडी लगा देता है, सीबीआई लगा देता है, मीडिया को तो पूरा कंट्रोल किया है। और क्या चालाकी करते हैं, चुपी रुस्तम का माफी, बहुत सारे लॉयर को कोर्ट में भेजकर कोई ना कोई केस कर कर हम लोग को खिलाफ में कोई ना कोई सीबीआई होता है, नहीं तो ईडी होता है, नहीं तो पंचायत भी सीबीआई में होगा, ऐसा ऐसा होता है। जितना भी तानाशाही बीजेपी गवर्नमेंट कानून ले आएंगे, जो काला कानून, हम लोगों ने एक साथ में मिलके वो काला कानून का खिलाफ में हम लोग लड़ाई करेंगे। हमको खून बहेगा बहने दो, लेकिन हम देश को, जनता को रक्षा करेगा, नहीं तो इंडिया नहीं रहेगा। अगर ये चुनाव में फिर वो लोग आ जाए तानाशाही गवर्नमेंट, तो नेक्स्ट देश में चुनाव ही नहीं होगा।
और आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में लालू यादव का खास अंदाज काफी दिनों बाद नजर आया। लालू यादव ने कहा कि हम फिट हैं और मोदी जी को भी फिट कर देंगे। एकजुट नहीं होने से बीजेपी जीत जाती है, हम सभी को एकजुट होकर लड़ना होगा। देश टूटने की कगार पर पहुंच गया है। बीजेपी को हनुमान की गदा पड़ी कर्नाटक में और अब हनुमान जी हमारे साथ हैं, यह कहा लालू यादव।
नीतीश जी का भी राय है कि अब और छोटा छोटा करना चाहिए। बात तो हम लोग आप सलाह माने नहीं, ब्याह नहीं किए, आप शादी कर लेना चाहिए था। और अभी भी समय गया बीता नहीं है, शादी करिए और हम लोग बराती चलें। और <laughs> शादी करिए, बात मानिए। आपकी मम्मी हमको बोलते थे, हाँ हम एकदम पक्का करना पड़ेगा। मम्मी आपकी बोलती थी कि आप हमारा बात नहीं मानता, शादी करवाइए आप। फिट हो गए हैं और बढ़िया से फिट कर देना है नरेंद्र मोदी को, भाजपा को।
तो लालू यादव का खास अंदाज अरसे बाद नजर आया। पंकज, किस तरह से लालू यादव और पूरे ऑपोजिशन के रुख को आप भांप पा रहे हैं? क्योंकि देखिए, बात तो ये लगातार कही जा रही है कि 200 सीटों पर कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़े, यानी 2019 का जो लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें 190 सीटों पर कांग्रेस ने डायरेक्ट टक्कर दी थी, यानी दूसरे नंबर पर रही थी। लेकिन क्या वास्तविकता ऐसी है? प्रैक्टिकल तौर पर देखा जाए तो क्या यह मुमकिन है कि ऐसा हो जाए?
देखिए भाई, बहुत सारी चीज़ें तय करनी है समीर, और कई राज्यों में तो पहले से गठबंधन की सरकार है। आप अगर महाराष्ट्र में चले जाएं कि देखिए गठबंधन पहले से है, bihar में गठबंधन की सरकार है, तमिलनाडु में चीज़ें क्लियर हैं। कुछ राज्य हैं जहां मामला फंस सकता है, बंगाल जैसे मामले हैं। लेकिन आप देखिए समीर, इस बात की कल्पना किसी ने की थी कि जिस तरीके से mamta banerjee के बयान आ रहे थे कि अगर लेफ्ट का साथ नहीं छोड़ती कांग्रेस तो हम उनको समर्थन नहीं कर सकते हैं, लेकिन आज तीनों पार्टियों के नेता तो एक साथ दिख रहे थे मंच पर। जब nitish kumar प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे सब लोग साथ थे। अभी इसमें बहुत सारी चीजें फाइन ट्यून करनी पड़ेगी और इसीलिए एक पॉलिटिकल मैसेजिंग देने के लिए कि देखिए ये मीटिंग खत्म हो गई, हम सब लोगों को साथ रहना है, अगली मीटिंग की तारीख और जगह भी बता दी गई। मतलब ये एक मैसेज जाए कि हम साथ साथ हैं, हमारा उद्देश्य साथ साथ है और हम बीजेपी को हराएंगे, इस कमिटमेंट पर हम साथ हैं और इस कमिटमेंट पर चीजें धीरे धीरे बेहतर होंगी। जैसे मान लीजिए अगर यूपी का ही है, mamta banerjee भी यही बात कह रही हैं, अखिलेश भी कह रहे हैं कि जिन राज्यों में जिन पार्टी का वर्चस्व है उसको नेतृत्व दिया जाए, यानी कांग्रेस वो सेकंड फिडल पे काम करे। इन सब चीजों पर बातचीत आगे की बैठकों में तय होगी।
बिल्कुल।
तो यानी कहीं ना कहीं यहाँ पर पंकज जी ये मैसेज देने की भी कोशिश की गई है कि अलग अलग मुद्दों पर, अलग अलग मसलों पर डिवाइडेड भले हैं लेकिन यूनाइटेड है।
जी हाँ बिल्कुल, एक मैसेज देने की ना, देखिए इतने सालों के बाद में सारे नेता एक साथ हुए, इतने विचारधाराओं के अलग अलग और सबके अपने अपने ग्रीवांसेज हैं। जैसे ममता ने कांग्रेस के सामने में बैठे हुए कहा कि काले कानून के खिलाफ हम सबको एक होना है। अरविंद kejriwal चले गए, लेकिन मुझे बताया गया कि मीटिंग में अधिकतर नेताओं ने ये बात रखी कि अध्यादेश पर कांग्रेस को समर्थन करना चाहिए। तो मतांतर तो है, लेकिन ये है कि हम साथ साथ दिखें, हम साथ साथ सोचें, साथ साथ रणनीति बनाएं, ये मैसेज जाए कि हमें किसी तरीके से विपक्ष के वोटों का बंटवारा नहीं होना चाहिए।
जी जी, देखिए इस बीच एक और बड़ी खबर आपके सामने रख दें। बैठक के तुरंत बाद विपक्षी एकता को लेकर एक बड़ा अपडेट ये सामने आया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हुए अरविंद kejriwal. आम आदमी पार्टी ने स्टेटमेंट जारी करके बाकायदा कांग्रेस पर निशाना साधा। कहा कांग्रेस की चुप्पी उसके वास्तविक इरादों पर संदेह पैदा करती है। अध्यादेश पर कांग्रेस का साथ नहीं मिलने पर नाराज है अरविंद kejriwal, ये खबर भी सामने आई।
नीतीश के आवास पर हुई विपक्षी दलों की बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन इसमें आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के सीएम अरविंद kejriwal मौजूद नहीं थे। उनकी पार्टी की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस का बहिष्कार करते हुए एक स्टेटमेंट जारी किया और कांग्रेस पर निशाना साधा। आम आदमी पार्टी ने कहा, कांग्रेस एक राष्ट्रीय पार्टी है जो लगभग सभी मुद्दों पर एक स्टैंड लेती है। उसने अभी तक काले अध्यादेश पर अपना रुख सार्वजनिक नहीं किया है। हालांकि कांग्रेस की दिल्ली और पंजाब इकाइयों ने घोषणा की है कि पार्टी को इस मुद्दे पर मोदी सरकार का समर्थन करना चाहिए। पटना में समान विचारधारा वाली पार्टी की बैठक के दौरान कई दलों ने कांग्रेस के काले अध्यादेश की सार्वजनिक रूप से निंदा करने का आग्रह किया। हालांकि कांग्रेस ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। कांग्रेस की चुप्पी उसके वास्तविक इरादों पर संदेह पैदा करती है। आम आदमी पार्टी ने साफ साफ कह दिया है कि अब समय आ गया है कि कांग्रेस तय करे कि वह दिल्ली की जनता के साथ खड़ी है या मोदी सरकार के साथ। यानी बैठक के तुरंत बाद ही तलवारें खिंच गई हैं। विपक्ष में एकता से पहले ही बिखरने की शुरुआत हो गई है।
रुपेश, क्या वाकई में इस स्थिति को कि अरविंद kejriwal जब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा नहीं लेते हैं और पहले ही चले जाते हैं, क्या इस तरह से देखा जाए कि विपक्षी एकता में ये एक पहली फूट है या फिर आने वाले वक्त में इसको कंट्रोल कर लिया जाएगा?
देखिए, सर मुड़ाते ही ओले पड़े हैं और इसी बात को छुपाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबने अपनी बात हिट एंड रन के अंदाज में करी। सबने अपनी अपनी बातें रख ली। nitish kumar ने जब जिसका नाम लिया उसने एक कतार से सबने अपनी बातें रखी। जो नहीं बोलना चाहता था उसको भी nitish kumar ने कहा बस दो लाइन कुछ बोल दीजिए। लेकिन उसके बाद से सभी एक साथ उठ करके चले गए। पत्रकार अपने अपने सवाल लेकर बैठे के बैठे रह गए। लेकिन जो एक आदर्श वाक्य है, सबने कहा हम सब एक हैं, हम साथ साथ हैं, हम मिलकर लड़ेंगे। लेकिन आदर्श कुछ और है और उसका यथार्थ कुछ और है, और वो यथार्थ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिख गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो सकता है kejriwal को जाना हो, हो सकता है भगवंत सिंह मान को जाना हो, उनकी जगह पर राघव चड्ढा यहाँ पर मौजूद रह सकते थे, उनकी जगह पर संजय सिंह मौजूद रह सकते थे, लेकिन वो अपनी पूरी टीम के साथ चले गए। वहीं mamta banerjee जैसे ही वाम दलों के नेताओं की बारी आई, उन्होंने वो कहीं ना कहीं असहज हो गई, वो nitish kumar से कुछ और बोलने लगी और उसके बाद ठीक सीताराम येचुरी को बोलना था, लेकिन सीताराम येचुरी के बदले एक्सट्रीम राइट में जब बैठे थे उमर अब्दुल्ला, उसका नाम nitish kumar ने लिया, जबकि डी राजा के बाद बारी थी सीताराम येचुरी की। सीताराम येचुरी भी असहज हो गए और वो mamta banerjee के जाने के बाद येचुरी भी उठकर जाने लगे, लेकिन nitish kumar ने जबरन सीताराम येचुरी का हाथ पकड़ा और उन्हें बिठाया, अपने जो सुरक्षा के डीएसपी बैठे थे उनसे उनको बिठाया था। ये जो तमाम वाकई दृश्य के रूप में यहाँ पे दृश्यमान हुए, वो देखकर लग रहा है कि दल जरूर यहाँ पर मिले हैं, लेकिन उनके दिल अभी भी नहीं मिले हैं। जो अपने इश्यूज थे, जो mamta banerjee ने पहले ही कहा था कि अगर सीपीएम और कांग्रेस साथ मिलकर लड़ेगी तो हम वहां कांग्रेस की मदद नहीं कर पाएंगे, वो यहां दिखा है। और बैठक के अंदर भी ये बातें हुई हैं। mamta banerjee ने ये पूछा कि क्या रास्ता निकलेगा, हम कैसे सीपीएम और कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस तीनों एक साथ लड़ेंगे।
जी ठीक है,
उसी तरह से पूरे बैठक के दरमियान kejriwal इस बात पर अड़े रहे, एडमेंट रहे कि पहले कांग्रेस।
ठीक है रुपेश, यानी कुल मिलाकर मतभेद नजर तो आ रहे हैं, लेकिन ऑपोजिशन की तरफ से ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह कहा जरूर गया है कि मतभेद जो भी हैं उन्हें सुलझा लिया जाएगा। अब देखना होगा कि अगली मीटिंग में क्या होता है।